नमस्कार प्यारे साथियों, मैं आपका साथी मनदीप कुमार एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है MD2 READER PUBLICATION। तो दोस्तों, अपनी आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे न्यू रिजल्ट्स को लेकर। देखिए, आपके माइंड में दो तीन दिन से यही क्वेश्चन चल रहा है कि सर क्या आचार संहिता में फाइनल रिजल्ट जारी हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं। तो इस वीडियो में विद प्रूफ आपको डिटेल देने जा रहा हूँ कि फाइनल रिजल्ट आचार संहिता में जारी हो सकते हैं, इसके पीछे क्या कंडीशंस रहती हैं, कोर्ट केस वाले आते हैं या बगैर कोर्ट केस वाले, या फिर सारे ही फाइनल रिजल्ट इसमें आ सकते हैं, ज्वाइनिंग होगी या नहीं होगी। तो इस वीडियो में आपको विद प्रूफ बताने वाला हूँ। उससे पहले दोस्तों, अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें और दोस्तों शेयर ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट तक ये वीडियो पहुँचाएँ ताकि आपके जो डाउट है वो दूर हो सके। तो चलिए ज़्यादा समय ख़राब ना करते हुए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए, आज जो HPSC है, हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन, उसने फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, चुनाव आयोग ने चुनाव की घोषणा कर दी है। लोकसभा चुनाव भारत के अंदर होने हैं और अलग लगभग सात चरणों में हमारे देश में चुनाव होंगे और सभी चरणों की डेट आ चुकी है, अभी किस स्टेट में किस डेट को आपके चुनाव होंगे। तो आचार संहिता लग चुकी है। फिर भी अगर HPSC ने फाइनल रिजल्ट की घोषणा की है तो HSSC भी ये कर सकती है। जब HPSC ने जारी कर दिया फाइनल रिजल्ट तो हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग भी आपका फाइनल रिजल्ट जारी कर सकता है, बेशर्ते उसमें चुनाव आयोग से परमिशन ली हो। तो फाइनल रिजल्ट दो से तीन केसेज में जारी हो सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं HPSC ने किस पोस्ट के लिए जारी किया है। देखिए, HPSC ने अभी कुछ देर पहले ही रिजल्ट जारी किया फाइनल बारह मार्च 2019 को असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर सिविल और मैकेनिकल की पोस्ट के लिए। इसमें अलग-अलग हमारी वैकेंसी थी कैटेगरी वाइज। इसमें जनरल के लिए हमारी आठ वैकेंसी थी, एससी के लिए तीन थी, बीसीए दो, बीसीबी एक और ईबीपीजी की इसमें एक वैकेंसी थी। और नीचे दोस्तों इसमें आप डेट देख सकते हैं, कहीं बोले कि सर आपने एडिट किया, बारह मार्च 2019 को आपका ये रिजल्ट आया है। तो अगर HPSC रिज़ल्ट जारी कर सकता है तो हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग भी जारी कर सकता है। आपके जितने भी रुके हुए रिजल्ट हैं, चाहे वो MPHW की सेकंड लिस्ट है, चाहे ड्राइवर है, चाहे मंडी सुपरवाइजर है, चाहे ऑक्शन रिकॉर्डर है, चाहे एलडीसी है, चाहे इसके अलावा और भी तबला प्लेयर है और हैं, वो आपके सभी रिजल्ट आ सकते हैं। कुछ एक, हमारे ऐसी कंडीशन होती है उसमें जो हमारा माननीय पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट की या चुनाव आयोग की उससे परमिशन लेनी पड़ती है। और कुछ कंडीशन ऐसी होती है जो कोर्ट केस होते हैं उनमें परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं होती और उसमें फाइनल रिजल्ट कर्मचारी चयन आयोग जारी कर सकता है। लेकिन ज्वाइनिंग इसमें ट्रांसफ़र, पोस्टिंग और ज्वाइनिंग आचार संहिता में नहीं करा सकते। तो दोस्तों इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। इसी प्रकार की और भी अपडेट पाने के लिए जुड़े रहिए चैनल के साथ, जिसका नाम है MD2 READER PUBLICATION। धन्यवाद।